नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज का विषय है MBBS in foreign country के बारे में हमारी ये डिस्कशन रहेगी। एमबीबीएस से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोज़ हैं हमारे Social Media के ऊपर, अगर उनको भी देखना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को ब्राउज़ करके देख लें। तो आज का जो हमारा विषय है ट्रांसफ़र के ऊपर रहेगा और साथ में यूरोपियन कंट्री और शेंगन कंट्री के एमबीबीएस के ऊपर रहेगा। एनएमसी का बजट आने के बाद, नेशनल मेडिकल कमीशन का गजट आने के बाद जो उनके अंदर जो चीज़ें लिखी हैं उसके अकॉर्डिंग पर्सन किसी भी कंट्री में एलिजिबल नहीं है एमबीबीएस के लिए। मैं फिर पहले भी बताया था, अभी फिर बता देता हूँ, किसी भी कंट्री में, क्योंकि उन्होंने जो उसके अंदर क्लोजेज लिखी है ना, वो it is not so easy clauses है। उन्होंने तभी ये लिखी है कि फ़ॉरेन की एमबीबीएस को ना प्रमोट किया जाए। तो फिर भी अगर आपने एमबीबीएस करनी है, मैंने फिर बताया है, उस कंट्री में करने की अभी कोशिश करनी है जहाँ पर आपको वहाँ का लाइसेंस ज़रूर मिल जाए, क्योंकि अगर प्राइमरी कंट्री आपको लाइसेंस नहीं देगी तो वो आप आपके लिए डिग्री नल एंड वॉइड है, कहीं पर भी यूज़ के लायक नहीं है, सिर्फ एक डिग्री ही रहेगी, लेकिन आप प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है जहाँ पर आपको अपना लाइसेंस मिल जाए, क्योंकि उनके अंदर जो क्लोजेज लगाई हुई हैं, आपने जो इंटर्नशिप करनी है उसके अंदर ये ये चीज़ें कवर होनी चाहिए, आपके पास उस कंट्री का भी लाइसेंस होना चाहिए, यहाँ से आपने एमबीबीएस करनी है और एंटायर आपकी स्टडी भी इंग्लिश में होनी चाहिए। बहुत सारी ऐसी क्लोजेज हैं। तो जो तो डेवलप कंट्री है, they are not bothered, उनको कोई लेना देना नहीं है। वो मैं अभी शेंगन की बात करूं या व्हाट्सएवर कंट्री की बात करूं, यूके, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड की बात करूं, they are saying we are not bothered about your NMC, National Medical Commission, वो क्या कर रही है क्या नहीं कर रही, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। हमारा तो यही सिलेबस है, यही स्टैंडर्ड है, हम इसी वे से पढ़ाएंगे। हम ऐसा नहीं कर सकते कि अभी एनएमसी ने ये बता दिया कि ऐसे ऐसे पैरामीटर होने चाहिए, हम अपना सिलेबस आपकी कंट्री के चक्कर में चेंज कर दें। ऐसा काम कौन कर सकता है? फिलीपीन जैसी कंट्रीज़ कर सकती हैं। यूक्रेन तो अभी बेचारा हाल ही बुरा हो गया, तो मैं पहले ही से पीट रहा था कि रुको रुको। रशिया जैसी कंट्री की यूनिवर्सिटीज़ कर सकती है, यूक्रेन जैसी, Armenia, Georgia, Azerbaijan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, ऐसी कंट्रीज़ कर सकती हैं, क्योंकि उन कंट्रीज़ के अंदर 80 से 90% है ही इंडियन। उनकी जो रोजी रोटी है, यूनिवर्सिटीज़ का खर्चा ही इंडियन स्टूडेंट के साथ चल रहा है। वो अपने सिलेबस को modify something like that one they can do. But जो बड़ी कंट्रीज़ हैं, they will never ever change the syllabus as per the parameter of NMC. ये भी आपने माइंड में रखना है। बट एमबीबीएस फिर बता दिया, वहाँ पर ही करने की कोशिश करनी है। अगर आपको इंडिया में नहीं तो उस कंट्री का लाइसेंस मिल जाए, ताकि आपकी एमबीबीएस सब कंट्रीज़ में एक्सेप्टेबल हो, आप एक अच्छे डॉक्टर तो बन पाएँ, आप टैग तो लगा पाएँ अपने नाम के आगे।
तो आज का जो हमारा विषय है, यूरोपियन और शेंगन कंट्रीज़ के पोर्टल ऑलरेडी ओपन हो चुके हैं। वहाँ पर पढ़ने के लिए एमबीबीएस के लिए जाना है, डिले मत करें। पहली वीडियोस में भी बताया था, एक ही इंटेक रहता है सितंबर का, उनको कोई लेना देना नहीं है नीट क्या है, व्हाट्सएवर क्या है, दे आर नॉट बॉदर. मैंने फिर बता दिया है नीट की डेटें चेंज होंगी, फलाना होगी नीट के बाद, ऐसा सिर्फ मैंने फिर बताया छोटी छोटी ये कंट्रियाँ कर सकती हैं, उनको मालूम है कि 80% स्टूडेंट इंडिया से आने हैं, तो नीट के बाद हम अपने एडमिशन स्टार्ट करते हैं, but they are not bothered. फिर बता दिया मैंने, जो अगर आपने अच्छी कंट्रीज़ में जाना है, सोलह कंट्रीज़ हैं, पहले भी नाम बताया था, अभी भी थोड़ा सा मैं टच कर देता हूँ। रोमानिया, बुल्गारिया, क्रोएशिया, साइप्रस है, उधर हम चलते हैं, लाटविया, लिथुनिया, इस्टोनिया है, माल्टा है, इटली है, फिर हमारे पास पोलैंड है, हंगरी है, तो ईस्ट स्लोवेनिया, स्लोवाकिया है, ये जैसी कंट्री है। स्पेन मैंने फिर बता दिया है, स्पेन के ऊपर बहुत सारी बच्चों की क्वेरी आती है, तीन साल स्टडी और तीन साल फ्री, उस नाम पर बच्चों को ट्रैप करके फिर बाद में यूक्रेन की फ़्लाइट करवा दी जाती है, रशिया की फ़्लाइट करवा दी जाती है। मैंने फिर बताया किसी भी कंट्री में, चाहे मैं भी इतना बोल रहा हूँ ना, अगर मैं भी आपको यूनिवर्सिटीज़ की डिटेल दूँ, एटलीस्ट यूनिवर्सिटीज़ को वेबसाइट पर सर्च करें, उनसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करें, उनको डायरेक्टली फ़ोन करें, उसके बाद डिसीज़न लें। मेरे जैसे या किसी भी और पर्सन के मोटिवेशन में आकर अपना टाइम और लाखों की अर्निंग ख़राब मत करें, जो अभी हैपनिंग हुई है। बच्चे ऐसे ऐसे मेरे पास आए हैं, पहले गलत यूनिवर्सिटीज़ में चल गए, वहाँ पर फीस ख़राब की, उसके बाद ट्रांसफ़र जो आगे ली वो उससे गलत यूनिवर्सिटी में ले ली, अभी ना डिग्री कर पाए ना कुछ कर पाए, पैसे टाइम दोनों वेस्ट है। यूक्रेन वाले बच्चों के पेरेंट्स के डेली फ़ोन है, डेली फ़ोन आ रहे हैं। उनके लिए मैं एक गुड न्यूज़ बता दूं, ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है, जो मेरी रेगुलर कॉरस्पॉन्डेंस हो रही हैं इन कंट्रीज़ के साथ, हंगरी और पोलैंड के साथ। उन्होंने अभी अपनी प्रपोज़ल वहाँ की मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ ने अपनी मिनिस्ट्री को भेज दी है कि जो बच्चे यूक्रेन से सफ़र्ड हैं उनके लिए एक स्पेशल प्रिविलेज दिया जाए ट्रांसफ़र का। मैं फिर कंट्रीज़ बता दूँ, हंगरी और पोलैंड मिनिस्ट्री को भेज दिया है, उनको एडमिशन दिया जाए जो ट्रांसफ़र वाले स्टूडेंट हैं हमारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर। और उन्होंने उसके अंदर ये भी क्लोज लिखी है कि जो फीसें उनकी उन यूनिवर्सिटीज़ में थी उन बच्चों से वही फीसें चार्ज की जाएँ। ये मैंने फिर बताया प्रपोज़ल है उन्होंने जो भेजी है, अगर ये प्रपोज़ल पास होकर आती है तो इसको इनकैश करने की कोशिश करें, क्योंकि मैंने ऑलरेडी वहाँ की बीस पच्चीस यूनिवर्सिटीज़ के साथ पत्राचार कर ली हुई है, मेलें भी स्टार्ट हो चुकी हैं, बच्चों के डॉक्यूमेंट भी भेजने स्टार्ट कर दिए हैं फॉर द टाइम बीइंग. उन्होंने उसके अंदर काफ़ी बच्चों को रिलीफ डॉक्यूमेंटों के ऊपर भी दी है। आप हमें एटलीस्ट यही बता दीजिए कि आपने पढ़ा क्या है, डॉक्यूमेंट लेटर ऑन आप अपनी यूनिवर्सिटी से मंगा सकते हैं, हम कंडीशनल आपको एडमिशन्स तो इशू करें जब वहाँ की सिचुएशन नॉर्मल हो जाएंगी। तो फिर बता दिया, ट्रांसफ़र लेने से पहले भी आपने सर्च करना है, मोटिवेशन में आकर उसके चक्करों में या इसके चक्करों में आकर अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है। एमबीबीएस नहीं भी कर पाते तो अच्छी कंट्री में जाने की कोशिश करें, जैसे कनाडा जैसी कंट्री हो गई, इन कंट्रीज़ में जाने, क्योंकि वहाँ पर पीआर मिल जाएगी तो वहाँ पर भी लाखों रुपए आप कमा सकते हैं। इंस्टेड ऑफ फिर ये यूक्रेन यूक्रेन जैसी कंट्रियों में या छोटी छोटी कंट्री में जाकर अपना टाइम और मनी वेस्ट ना करें। एमबीबीएस से रिलेटेड हमारे पास 60 कंट्री के ऑप्शंस हैं। आपका बजट देखने के बाद हम बताएंगे कि आपको कहाँ जाना चाहिए और जहाँ पर आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो। टॉप प्रायोरिटी मैं क्लाइंट को देता हूँ जहाँ पर क्लाइंट को बेनिफिट मिले। उसके बाद सेकेंडरी मैं अपनी जो फीस है व्हाट्सएप पर डिसाइड की है वो लेता हूँ। वो भी कब लेता हूँ? जब वीज़ा बच्चे का आता है। पंद्रह से बीस हज़ार रुपये एडवांस में हम ज़रूर लेते हैं जब आपने हमारे साथ केस रजिस्टर्ड करना है। सीरियस हैं तब कंटेक्ट करें, अदरवाइज़ वीडियो देखें, इंजॉय करें, सब कुछ गूगल के ऊपर है, अपने लेवल पर ट्राई करने की कोशिश करें। मुझसे सर्विस चाहते हैं, रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ेगी, then I will hundred percent help. Help means मैं पूरी आपको असिस्ट करूंगा जहां पर आपका एडमिशन पॉसिबल हो सके। फिर भी बता दिया, जो एडमिशन और वीज़ा का डिसीजन है that is on the hands of embassy, university और एम्बेसी। वहाँ पर ऐसी यूनिवर्सिटीज़ नहीं है कि जैसे रशिया यूक्रेन की आ गए एजेंटों ने दे दिया जी पचास स्टूडेंट पचास का admission. They will check your percentage, they will check each and everything, thereafter they will grant the visa. कहीं पर भी इन्फ्लुएंस नहीं है, आपकी मेरिट के अकॉर्डिंग ही एडमिशन्स आएगा। अच्छी यूनिवर्सिटीज़ ढूंढ रहे हैं तो आप भी अच्छे होने चाहिए, क्योंकि अच्छी यूनिवर्सिटी अच्छे स्टूडेंट्स की सर्च में है। ऐसा नहीं है कि आपके चालीस परसेंट पचास परसेंट भी है तो आपको यूक्रेन जैसी कंट्री या आर्मीनिया जॉर्जिया जैसी कंट्री में एडमिशन है, वहाँ पर भी हर एक चीज़ के पैरामीटर चेक किए जाते हैं, उसके बाद एडमिशन दिया जाता है। एमबीबीएस में <coughs> अगर आप विदेशों में जाना चाहते हैं, जहाँ आप ट्रांसफ़र लेना चाहते हैं, ट्रांसफ़र स्टूडेंट है, तो Crown Immigration संपर्क, Crown Immigration आपकी डेफिनेटली हेल्प कर सकती है। Crown Immigration के चैनल के ऊपर बहुत सारी इससे रिलेटेड वीडियोज़ हैं और डेली टू वीडियोज़ मैं अपने Social Media पर डालता हूँ। और चा, आप चाहते हैं व्हाट्सएप पर वीडियो मैं अपने Social Media पर डालूँ, उसके लिए सबसे पहले आप तक आए तो आपको हमारे जितने भी Social Media इनको इमीडिएटली फॉलो करना पड़ेगा। तो लास्ट में मेरी ये रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.